Hi all, welcome back to my channel. तो हम लोगों का Algebraic extension वाला टॉपिक चल रहा है, तो आज हम लोग उसी पे बेस्ड हमारी सेकेंड थ्योरम करेंगे, ठीक है। तो ये जो थ्योरम है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको इसको स्टार या इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है। तो ये सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट देखते हैं। Every finite extension is an algebraic extension but the converse is not true. तो अब इसकी स्टेटमेंट क्या कह रही है कि हमारे पास अगर कोई भी एक Finite Extension होगी ना, तो वो Finite Extension हमेशा Algebraic extension ज़रूर होगी, लेकिन इसका कन्वर्स है जो वो ट्रू नहीं होता। मतलब अगर हमारे पास कोई एक्सटेंशन Algebraic extension है तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा Finite Extension हो, लेकिन हर Finite Extension algebraic होगी ये ज़रूरी है, ठीक है। अब Finite Extension का मतलब क्या था कि अगर हमारे पास कोई भी एक एक्सटेंशन गिवन है, उस एक्सटेंशन की जो डिग्री होगी या फिर उसकी जो डायमेंशन होगी वो हमेशा फाइनाइट होगी, यानी कि लेस देन इन्फिनिटी होगी, ठीक है। तो हम लोग इसका प्रूफ देखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या प्रूफ करेंगे कि every finite extension is an algebraic extension, यानी कि हर Finite Extension एक Algebraic extension होती है। हम सबसे पहले तो वो प्रूफ करेंगे, ठीक है। तो प्रूफ देखते हैं। Let E be an finite extension of F. तो हमें सबसे पहले क्या गिवन है कि हमारे पास ई है कोई, वो Finite Extension है एफ की। अब अगर ई मेरी Finite Extension है एफ की, तो according to the definition of finite extension इसकी जो डिग्री या फिर इसकी जो डायमेंशन है वो क्या है, लेस देन इन्फिनिटी होगी। हम लोगों ने ये स्टडी किया था कि अगर हमें डायमेंशन या फिर डिग्री को डिनोट करवाना है ना, तो इस तरीके से करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने ये चीज़ डिस्कस की थी कि हमें अगर किसी भी डिग्री, किसी की भी डिग्री फाइंड करनी है ना, तो हम लोग उसको इस तरीके से डिनोट करवाएंगे, ठीक है। तो अगर डिग्री पता करनी है तो उसके लिए हमें डायमेंशन पता होनी चाहिए, और जो डायमेंशन होगी वही डिग्री होगी, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ से ये चीज़ को उठाया, डन। तो कहते हैं let U belongs to E, कहते हैं यू कोई एक एलिमेंट है जो कि ई में से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। एंड जो डायमेंशन है ई ओवर एफ वो क्या ले ली हम लोगों ने, एन ले ली, और ये एन क्या है, मेरा फाइनाइट एलिमेंट है, यानी कि लेस देन इन्फिनिटी है। तो हम सबसे पहले अब देखते हैं कि डायमेंशन की डेफिनेशन क्या होती है। Number of elements in basis and these elements form a set of linearly independent elements. तो कहते हैं कि डायमेंशन क्या होती है, जितने भी एलिमेंट्स हमारी बेसिस में प्रेजेंट होते हैं ना, उन एलिमेंट्स के नंबर को हम लोग, यानी कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं हमारे पास बेसिस में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डायमेंशन बोलते हैं। और यही क्या कहलाता है, मेरा डिग्री कहलाता है, ठीक है। तो कहते हैं अब ये जो एलिमेंट्स मेरे बेसिस में प्रेजेंट है ना, ये सारे के सारे मेरे लीनियरली इंडिपेंडेंट एलिमेंट्स होंगे। लीनियरली इंडिपेंडेंट का मतलब क्या होता है कि जितने भी हमारे पास कांस्टेंट टर्म्स है ना, उन सब की वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो आ रही है। सिमिलरली एक टर्म होती है हमारे पास लीनियरली डिपेंडेंट। लीनियरली डिपेंडेंट में क्या होता है कि सारी की सारी टर्म्स हैं वो ज़ीरो नहीं होती, कुछ टर्म ज़ीरो हो सकती है पर सारी की सारी टर्म ज़ीरो नहीं होती।
ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने जो डायमेंशन है वो क्या ली है, एन ली है। एन ली है तो इसका मतलब क्या है, मेरी बेसिस में कितने एलिमेंट्स है, एन एलिमेंट्स प्रेजेंट है। और अगर मेरी बेसिस में एन एलिमेंट्स प्रेजेंट है तो according to the definition of basis मेरे पास total n number of elements हैं जो कि क्या हो सकते हैं, लीनियरली इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। अगर मेरे पास एन से ज़्यादा एलिमेंट्स हो जाएंगे तो वो क्या हो जाएंगे, लीनियरली डिपेंडेंट। ठीक है, तो हमारे पास एक रिजल्ट है वेक्टर स्पेस में से, तो हमें उस रिजल्ट को याद रखना है हमेशा। Basis form a set of maximal linearly independent set. कहते हैं जो बेसिस है मेरी वो हमेशा maximal linearly independent set form करेगी। अब मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट कौन सा होता है कि हमारे पास हमारी जो डायमेंशन है या फिर डिग्री है वो कितनी है, एन है। तो बेसिस में यानी कि एन एलिमेंट्स है, यानी कि यही एन एलिमेंट्स है मेरे जो कि लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट है वो फॉर्म करेंगे। अगर मतलब एन से ज़्यादा यानी मैक्सिमम टू एन ओनली हमारे पास लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट हो सकते हैं। एन से ज़्यादा अगर हम लोग कोई भी वैल्यू ले लेंगे तो वो सेट क्या बन जाएगा, मेरा लीनियरली डिपेंडेंट बन जाएगा। इसको हम लोग बोलते हैं मैक्सिमम लीनियरली इंडिपेंडेंट। ठीक है, that is it can have maximum of n linearly independent elements, n plus one elements will be linearly dependent. ठीक है, तो अब इसी पे बेस क्या कर रहे हैं, तो हमारे हम हम लोगों ने ले लिया कि ये लीनियरली इंडिपेंडेंट होंगे एन तक। देन द सेट, हम लोगों ने एक सेट फॉर्म किया उसके बाद one u u square up to u raise to power n. तो ये कितने एलिमेंट्स है टोटल में, एन प्लस वन एलिमेंट्स है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखो तो यू है, यू की पावर क्या है, वन है, यू की पावर क्या है, एन, यानी वन से लेके एन तक तो एन एलिमेंट्स हो गए, प्लस एक वन हमारे पास और है, तो यानी कि एन प्लस वन एलिमेंट्स है, विल बी लीनियरली डिपेंडेंट। हम लोगों ने यही बोला कि according to the definition, according to the given result, हमारे पास सिर्फ एन तक एलिमेंट्स है जो वो लीनियरली इंडिपेंडेंट हो सकते हैं। अगर एन से एक भी ज़्यादा है तो वो क्या बन जाएगा, linearly dependent, because set of n elements is maximal linearly independent set being basis. ठीक है, तो ये बेसिस की डेफिनेशन से हम लोगों ने ले लिया कि सिर्फ एन तक ही है मैक्सिमम लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट, उससे बड़े हैं तो लीनियरली डिपेंडेंट। ठीक है, तो अब लीनियरली डिपेंडेंट है तो अकॉर्डिंग अब लीनियरली डिपेंडेंट की डेफिनेशन क्या बोलती है कि हमारे पास कुछ स्केलर्स ऐसे एग्जिस्ट करेंगे जिनकी वैल्यू क्या होगी, मतलब सारे के सारे स्केलर्स जो हमारे पास एग्जिस्ट करेंगे वो ज़ीरो नहीं होंगे, कुछ ज़ीरो हो सकते हैं पर सारे के सारे ज़ीरो नहीं होंगे। तो हम क्या करेंगे, देयरफॉर देयर एग्जिस्ट कुछ स्केलर्स हम लोगों ने ये ले लिए वो, यानी कि alpha naught alpha one up to alpha n not all zero in F, such that alpha naught plus alpha one u plus alpha two u square up to so on alpha n u raise to power n equals to zero. ये क्या लगी है हमारे पास डेफिनेशन लगी है लीनियरली डिपेंडेंट सेट की। तो कहते हैं कि लीनियरली डिपेंडेंट सेट की डेफिनेशन क्या बोलती है कि हमारे पास कुछ तो ऐसे स्केलर्स एग्जिस्ट करेंगे जो सारे के सारे ज़ीरो नहीं होंगे, कुछ ज़ीरो हो सकते हैं। और ये आए कहाँ से, हमारे पास एफ में से आए हैं। ठीक है, और यू हमारे पास हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही एलिमेंट लेके चले थे हम लोग फील्ड ई का।
ठीक है। तो अब हमारे पास एक एलिमेंट आ गया ई, सॉरी यू जो कि ई का है, हम लोगों ने स्केलर ले लिए जो कि किसमें से बिलोंग कर रहे हैं, एफ में से। फिर हम लोगों ने इनको आपस में कम्यूट करवाया तो इनका रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो आया। यह हमारे पास किसकी डेफिनेशन होती है, लीनियरली डिपेंडेंट सेट की डेफिनेशन होती है, ठीक है। तो अगर हम, मैं सपोज करो ये मेरे पास क्या आ गई, ये मेरे पास इक्वेशन आ गई। हम लोगों ने Algebraic extension की डेफिनेशन में क्या किया था, ये थी मेरी Algebraic extension की डेफिनेशन कि हमारे पास अगर कोई ऐसी इक्वेशन है, ठीक है, और हमारा जो ए एलिमेंट था वो किस में से था, फील्ड में से था, और बाकी के ये जो स्केलर्स ले रखे हैं हम लोगों ने A naught, A one, A, A two up to A N, ये कहाँ से आ रहे थे, एफ में से आ रहे थे। जब हम आपस में इनको कम्यूट करवाते थे हमारे पास अगर रिजल्ट ज़ीरो आ रहा था तब मेरे पास क्या कहलाया जाता था कि ए है जो मेरा वो रूट है गिवन पॉलिनोमियल का, तो मेरे पास ये जो ए है वो क्या होगा, एल्जेब्रिक होगा ओवर एफ, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारे पास ये इक्वेशन तो आ गई लीनियरली डिपेंडेंट सेट से। हम क्या करेंगे, इसको क्या ले लेंगे, पूरी की पूरी इक्वेशन को पी एक्स मान के चल लेंगे। यहाँ पे यू को हम लोग रिप्लेस कर देंगे एक्स के साथ, तो ये मेरे पास क्या आ गई, P x is equals to this equation, ठीक है। अब कहते हैं कि पी एक्स इसमें क्या है, नॉन जीरो है। हाँ, पी एक्स नॉन जीरो है क्योंकि इसमें जो स्केलर लिए है वो सारे के सारे जीरो नहीं है, ठीक है, कुछ हो सकते हैं बट सारे तो नहीं है, ठीक है। एंड यू हमारा वो कहाँ से आया, ई में से आया है, हाँ। और यू मेरा क्या कर रहा है, इस इक्वेशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। कैसे, क्योंकि जब मैं एक्स की जगह पे यू सब्सटीट्यूट करूँगी तो मेरे पास एट द एंड रिजल्ट क्या बन रहा है, जीरो बन रहा है। इट मीन्स मेरा यू क्या है, वो रूट हो गया इसी पॉलिनोमियल का, ठीक है। अब अगर यू मेरा इस पॉलिनोमियल का रूट है तो इट मीन्स ये इसकी जो रिजल्ट आ रहा है वो जीरो आ रहा है एट द एंड। तो इट मीन्स मेरा जो हम लोगों ने यू लेके चले थे फील्ड एफ के ऊपर वो क्या कहलाएगा, एल्जेब्रिक कहलाएगा according to the definition of algebraic extension, such that pu equals to 0, u is algebraic over f, this is by the definition of algebraic extension। हमें यही तो प्रूफ करवा के देना ताकि मेरे पास अगर कोई फाइनाइट सेट एग्जिस्ट कर रहा है तो वो फाइनाइट Extension मेरे पास क्या कहलाएगी, Algebraic extension भी होगी हमेशा, और हम लोगों ने इसको प्रूफ करवा दिया, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ से स्टार्ट किया, हम लोगों ने एक ई ले ली कोई Finite Extension f की, फिर हम लोगों ने क्या किया, उस आ, हमने Finite Extension की डेफिनेशन लगाई, फिर हम लोगों ने एक रिजल्ट याद किया यहाँ से कि भाई अगर हमारे पास कोई भी डायमेंशन आ रही है, डायमेंशन में डायमेंशन का मतलब क्या होता है कि जितने एलिमेंट्स बेसिस में प्रेजेंट है उनको हम डायमेंशन बोलते हैं, ठीक है। अब ये हो गया। और हर बेसिस में हमेशा एक मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट होता है जो कि कितना होता है, जितनी हमारी डिग्री है उतना ही होगा, डिग्री या फिर डायमेंशन आप कुछ भी बोल लो, ठीक है। फिर हम लोगों ने लीनियरली डिपेंडेंट सेट की डेफिनेशन लगाई। लीनियरली डिपेंडेंट सेट की डेफिनेशन से हम लोगों ने प्रूव करवाया कि मेरे पास जो Finite Extension है वो मेरी Algebraic extension भी होगी। तो इससे हम लोग का फर्स्ट पार्ट तो प्रूफ हो गया। अब सेकंड जो चीज़ हम लोग को प्रूफ करनी है वो है कन्वर्स पार्ट, यानी कि हम लोगों ने प्रूफ किया है कि हर Finite Extension एक Algebraic extension तो होगी। अब हमें प्रूफ करके देना है कि हर Algebraic extension एक Finite Extension ज़रूरी नहीं है कि वो होगी, ठीक है।
तो अब इसका converse, every algebraic extension need not to be a finite extension. ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि हर Algebraic extension एक Finite Extension होगी। ठीक है, तो अब इसका प्रूफ देख लेते हैं। हम लोग क्या करेंगे, इसको बाय एन एग्जाम्पल प्रूफ करके देंगे। Consider the field E is equals to Q, और इसमें हम लोग, हम लोगों ने क्या किया, एक फील्ड लिया है ई, और ई में एलिमेंट्स कौन से हैं, सारे के सारे रैशनल नंबर हैं। रैशनल नंबर में भी हम लोगों ने पूरा का पूरा सेट रैशनल्स का नहीं उठाया, हमने क्या किया है, सिर्फ और सिर्फ जो पॉजिटिव प्राइम नंबर है ना उनका जो स्क्वायर रूट किया है हम लोगों ने, और वही एलिमेंट्स हम लोगों ने हमारे फील्ड ई में लिए हैं। ठीक है, the small, consider the field E the smallest subfield of the field of real numbers containing the rationals Q and the square root of all the positive primes. तो सबसे बड़ा सेट क्या होता है रियल नंबर्स का। ठीक है, रियल नंबर्स में हमारे प्रेजेंट होते हैं क्या, रैशनल नंबर्स, यानी कि क्यू प्रेजेंट होता है। अब क्यू में से भी हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ वो नंबर्स उठा लिए जिन, जिनमें हम, हम लोगों ने पॉजिटिव प्राइम लिए, यानी पॉजिटिव नंबर लिए हैं प्राइम के, और उनका क्या कर दिया हम लोगों ने, स्क्वायर रूट कर दिया। अब ये मेरा बन गया ई, यानी कि हमारे पास हमारा द स्मॉलेस्ट सब फील्ड। ठीक है, ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, हमें प्रूफ करके देना है कि जो ई हम लोगों ने सिलेक्ट किया है ना, ये ई मेरा एल्जेब्रिक है बट ये Finite Extension नहीं है। ठीक है, तो हम सबसे पहले ये देखते हैं कि हम लोगों ने ये ई है उसको कंस्ट्रक्ट कैसे किया। तो अब सबसे बड़ा सेट हमारे पास कौन सा होता है, रैशनल नंबर्स का। ठीक है, अब इस रैशनल नंबर क्यू के सेट में हम लोगों ने एक एलिमेंट रूट टू सब्सटीट्यूट करवा दिया। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जब भी हम लोग एलिमेंट्स को एडजंक्ट करवाते हैं ना, हमें वन बाय वन ही उनको बीच में डालना, हम सारे के सारे एलिमेंट्स को इकट्ठे नहीं डाल सकते। ठीक है, तो हमें एक एक करके इनको सब्सटीट्यूट करवाना पड़ता है। मैंने सब्सटीट्यूशन के लिए यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया है, दैट इज़ एडजंक्ट। ठीक है, तो दोनों का मतलब सेम है, हमें बस उन, आ, कोई भी मतलब मैंने यहाँ पे वर्ड यूज़ किया है जो मैंने बस आपको उसका मीनिंग बताया। यहाँ पे सबसे बड़ा सेट होता है क्यू का, उसमें हम लोगों ने एक एलिमेंट सब्सटीट्यूट कर दिया रूट टू, तो मेरे पास क्यू जो है उसके बाद सेकंड स्टेप ये बन गया क्यू रूट टू। फिर हम लोगों ने यहाँ पे एक और पॉजिटिव प्राइम का स्क्वायर रूट ऐड किया, वो था रूट थ्री। ठीक है, इस तरीके से थर्ड नंबर पे हमारे पास क्या ऐड करेंगे हम लोग, रूट फाइव, फिर रूट सेवन। अब जैसे जैसे एक एक करके हम लोग इनको ऐड ऑन करते जाएंगे हमारी सीरीज चलती जाएगी। ठीक है, और एट द एंड हमारे पास क्या बन जाएगा, ई बन जाएगा, क्योंकि ई में ही वो सारे के सारे नंबर्स हैं पॉजिटिव प्राइम्स के स्क्वायर रूट। तो इस तरीके से हम लोगों ने हमारा ई को कंस्ट्रक्ट करवाया। ठीक है, तो यानी कि सबसे सबसे पहले आएगा क्यू, उसमें जब हम लोगों ने रूट टू को एडजंक्ट करवाया तो बन गया क्यू रूट टू। अब ये चीज़ है ना, आपको ये ध्यान में रखना है कि ये बना कैसे है। क्यू से हम लोग गए क्यू रूट टू पे, तो ये क्या है, हम इसकी जो पॉलिनोमियल है वो क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस टू। ये एक इरिड्यूसिबल पॉलिनोमियल है किसके ऊपर, ओवर क्यू के ऊपर।
ठीक है, इरिड्यूसिबल पॉलिनॉमियल, इसकी बेसिस में हमारे पास दो एलिमेंट्स हैं, वन और रूट टू। अब बेसिस में दो एलिमेंट्स हैं, हमने यही स्टडी किया कि जितने एलिमेंट्स बेसिस में होते हैं वही मेरी डिग्री कहलाता है और वही मेरा डायमेंशन भी होता है। ठीक है, तो यानी कि मेरे बेसिस में अगर दो एलिमेंट्स हैं तो अगर मैं इसकी डिग्री पता करूँ तो कितनी आएगी, टू आ गई, क्योंकि यहाँ पे टू एलिमेंट्स है मेरे बेसिस में। ठीक है, अब मैंने क्या किया इसमें, यानी क्यू रूट टू में एक और एलिमेंट एडजंक्ट करवाया रूट थ्री, तो मेरे पास अब नई वैल्यू क्या आ गई, ये न्यू Extension, यानी कि अब ये पहले मेरी जो root sorry Q root two था वो Extension बना क्यू का, अब Q root two root three क्या है, Extension बनेगा क्यू रूट टू का। इसमें जो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है ना, ये मेरी इरिड्यूसिबल पॉलिनॉमियल कहलाएगी ओवर क्यू रूट टू। ठीक है, अब इसके बेसिस में कितने एलिमेंट्स हैं, एक दो तीन चार, इसके बेसिस में चार एलिमेंट्स आ गए, तो इसकी डिग्री या फिर इसकी डायमेंशन क्या बन गई, फोर बन गई। ठीक है, अब हम लोग बेसिस कैसे फाइंड करते हैं, हमारे पास जितने यहाँ पे एलिमेंट्स दे रखे होते हैं ना, हम लोग क्या करते हैं उनको एक एक करके कम्यूट करवाते हैं प्रीवियस बेसिस के साथ। ठीक है, जैसे one into root two, sorry one into one one, one into root two root two, one into root three equal to root three, two root two into root three is equals to root six. ठीक है, तो इससे मेरी ये वाली बेसिस बनी। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें इस वाली सीरीज़ में एक और एलिमेंट एडजस्ट करवा देंगे रूट फाइव। ठीक है, अब मेरे पास जो ये वाली मेरी वैल्यू आई है ये Extension कहलाएगी मेरी किसकी, Q root two comma root three की। इसमें एक्स स्क्वायर माइनस फाइव है वो मेरी इरिड्यूसिबल बनेगी पॉलिनॉमियल किसके ऊपर, Q root two root three की। इसकी बेसिस में हमारे पास टोटल एलिमेंट्स आएंगे आठ। कैसे, हम इन तीनों को क्या करवाएंगे, कम्यूट करवाएंगे इस बेसिस के साथ, तो मेरे पास एलिमेंट्स कितने बनेंगे, आठ। ठीक है, बेसिस में अगर आठ एलिमेंट्स हैं तो इसकी जो डिग्री आएगी तो वो भी एट आ गई। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, फाइंड करते हैं हमारी डायमेंशन या फिर बोल लो आप डिग्री। इसको पता करने का एक और शॉर्टकट वे भी है कि अगर आप ध्यान से देखो तो, तो चल तो टू का टेबल ही रहा है ना, मतलब two into two, like two into one equals to two, two into two equals to four. ठीक है, यानी कि टू की पावर चल रही है ना हमारे पास। जब मेरे पास टू की पावर यानी कि two raise to power one equals to two, two raise to power two कितना आ गया four, two raise to power three कितना आ गया एट, एंड अग, इससे आगे जब हम लोग रूट सेवन को एडजंक्ट करवाएंगे तो मेरे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, two raise to power four यानी कि सिक्सटीन आ जाएगी उसकी डिग्री। तो आप लोग इस तरीके से भी डिग्री और डायमेंशन को पता करवा सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से तो हम लोगों ने हमारे ई की कंस्ट्रक्शन करवाई है। अब नेक्स्ट यहाँ पे बेसिस की डेफिनेशन मैंने लिखी है, all the possible pairs of the given number. मैंने बेसिस की डेफिनेशन नहीं लिखी यहाँ पे, सॉरी, बेसिस की डेफिनेशन तो कुछ और होती है। यहाँ पे मैंने ये लिखा है कि हम लोग बेसिस को कंस्ट्रक्ट कैसे करते हैं, कि जितने भी पॉसिबल पेयर्स हम लोग के गिवन नंबर के बन सकते हैं ना, कम्यूट करवाने के बाद, उसको हम, हम लोग बेसिस के अंदर डालते होते हैं। ठीक है, तो अब हमें क्या प्रूफ करके देना है, we claim that the above defined chain, तो यहाँ पे हम लोगों ने जो ये चेन बनाई है Is an infinite properly ascending chain of subspaces over Q. तो क्या बोल रहे हैं, अब अगर आप लोग ध्यान से देखो तो यहाँ पे हम लोग क्यू से चले एंड उसके बाद रूट टू आया, फिर रूट थ्री आया, फिर रूट फाइव, फिर रूट सेवन आएगा, ठीक है। इस तरीके से आगे क्या आएगा, नेक्स्ट प्राइम हमारे पास सेवन के बाद क्या होता है, रूट इलेवन, तो रूट इलेवन आ जाएगा। तो सो ऑन, मतलब ये जो चेन है हमारी वो चलती जा रही है, चलती जा रही है, यानी कि इन्फानाइट टाइम्स चलती जा रही है। तो इसमें वैल्यू कितनी है, इन्फानाइट है। लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, मतलब एक ना डाउट रह जाता है मन में। वो डाउट क्या है कि ऐसी भी क्या कोई वैल्यू आएगी, सपोज मैंने रूट फाइव के रूट सेवन डाल दिया, अगर रूट फाइव और रूट सेवन दोनों का आंसर सेम हो गया तो फिर मेरी चेन वहाँ पे रुक गई, मेरी चेन इन्फानाइट नहीं रही, ठीक है। तो हमें ये प्रूव करके देना है कि नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, हमारे पास हमेशा एक नई Extension ही आएगी, हमारे पास कभी भी दो वैल्यू सेम नहीं आएंगी। हमारी जो ये चेन है वो इन्फानाइट टाइम चलती जाएगी, चलती जाएगी और एक प्रॉपर असेंडिंग चेन बना के देगी। हमारे पास ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं आएगा जहाँ पे हमारी ये चेन है वो टर्मिनेट हो जाए या फिर इसकी जो वैल्यू है वो रिपीट कर जाए। तो अब हमें ये प्रूव करके देना है कि ये जो हमारे माइंड में ये डाउट आया ना, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। हमें प्रूफ करवा के देना है। In other words each new adjunction of a square root of a prime is a proper extension, यानी कि हम जब भी एक नया एलिमेंट एडजंक्ट करवाएंगे वो एक नई प्रॉपर Extension बनेगी। प्रॉपर Extension कैसे, जैसे यहाँ पे हम लोगों ने रूट टू बीच में एडजंक्ट करवाया था तो मेरी जो क्यू रूट टू है वो बनी थी मेरी Extension किसकी, क्यू की। सिमिलरली क्यू रूट जब हम लोग रूट थ्री एडजंक्ट करवाया था तो ये बन गई थी मेरी Extension इसकी, ठीक है। तो इस तरीके से जब भी हम लोग कोई नया एलिमेंट एडजंक्ट करवाएंगे वो अपने प्रीवियस वाले की एक नई Extension बनेगी, हमें अभी ये प्रूफ करके देना है, ठीक है। तो हम लोग इसको प्रूफ करवाएंगे बाय मैथमेटिकल इंडक्शन। तो अब हमें जो ये रिजल्ट है वो जनरली प्रूफ करवा के देना है। तो हम लोग root two, root three, root five इन सब की बजाय अब हम लोग P one, P two up to P N चलेंगे। है ये भी सेम प्राइम नंबर्स ही, पॉजिटिव मतलब square root of prime numbers, ठीक है। Let P one, P two up to P N be any distinct positive primes, ठीक है। Set F is equals to Q, यानी रैशनल नंबर्स का सेट है एफ हमारा, जिसमें एलिमेंट्स कैसे हैं, स्क्वायर रूट है इन्हीं प्राइम नंबर्स का, that is P one under root, P two under root up to P N under root. Done. If Q is any other prime not equal to any, if Q is any other prime not equal to any P I, जहाँ पे आई की वैल्यू है वो वेरी कर रही है from one to up to N, then we show under root Q doesn't belongs to F. तो अब इसका क्या मतलब है कि हम, हम लोगों ने क्या लेट किया कि हमारे पास एफ कोई सेट है जिसमें एलिमेंट कैसे हैं, रैशनल नंबर्स, प्राइम नंबर्स की अंडर रूट। तो कहते हैं इसमें एक एलिमेंट हम लोग ले लेते हैं कोई क्यू जो कि P one, P two up to P N इन सबसे अलग है, मतलब है वो भी प्राइम लेकिन वो इस सेट में प्रेजेंट नहीं है। तो हम क्या, हमें क्या शो करके देना है कि जब मैं इस रूट क्यू को इसमें एडजंक्ट करवाऊंगी तो मेरे पास एक नई Extension आएगी ये, ठीक है। और ये जो रूट क्यू है वो मेरा एफ में बिलोंग नहीं करता, मतलब जब क्यू रूट टू बिलोंग नहीं, सॉरी क्यू रूट बिलोंग नहीं कर रहा था तब मेरे पास ये थी चीज़, जब मैंने इसको एडजंक्ट करवा दिया तो मेरे पास नई Extension आई है ये, यानी कि ये प्र-, नई Extension प्रीवियस वाली के इक्वल नहीं है, हमें ये प्रूव करके देना अब, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, we prove this by induction on N. हम एन पे इंडक्शन लगाएंगे। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में हम लेट करेंगे कि जो मेरा एन है वो क्या है, इक्वल टू ज़ीरो है। अब एन इक्वल टू ज़ीरो है, मैं यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दूँ, एन की वैल्यू को मैं ज़ीरो ही ले लूँ तो मेरे पास यानी कि इस सेट में कोई भी एक एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। मतलब ये सिर्फ और सिर्फ क्या बचा पीछे, रैशनल नंबर्स बचे, मतलब ना ही मेरे पास पी वन है, ना ही पी टू है, ना ही पी एन है, सिर्फ क्या है क्यू, यानी कि एफ किसके इक्वल आ गया, क्यू के इक्वल आ गया इससे, ठीक है। As we know root two है वो कभी भी क्यू में प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। That is root sorry under root Q है वो क्यू को बिलोंग नहीं करेगा। So the result hold for N equals to zero. तो कहते हैं हमें यही प्रूव करके देना था कि क्यू के सेट में रू-, अ, रूट क्यू है वो प्रेजेंट नहीं करता। हम लोगों ने एग्जाम्पल ले लिया कि जो रूट टू है वो बिलोंग नहीं करता क्यू में, ठीक है। तो हमारे पास एन इक्वल्स टू ज़ीरो के लिए तो रिजल्ट होल्ड कर गया। अब सेकंड स्टेप इंडक्शन में क्या होता था, अजम्पशन लेते होते थे हम, तो हम लोग क्या करेंगे, अज्यूम करेंगे। Assume now the result is true for N minus one primes and suppose that F equals to Q P one root up to P N minus one root, और यहाँ पे क्या है मेरे पास पी एन रूट। तो कहते हैं हम लोग क्या कर लेंगे, अज्यूम कर लेंगे कि ये रिजल्ट है मेरा वो N minus one prime elements के लिए तो होल्ड कर रहा है। और फिर हम लोगों ने सपोज किया कि मेरे पास एक सेट है एफ जिसमें एलिमेंट्स है ये रूट, अ, पी एन तक के, set F naught equals to Q. अब ये जो सेट है वो कहाँ तक लिया है हम लोगों ने, पी एन माइनस वन, यानी एफ जो सेट है वो गया है मेरे पास पी एन तक। हम लोगों ने इसी का एक छोटा सेट ले लिया, सब, सब सेट ले लिया, यानी कि एफ नॉट, एफ नॉट में हमारे पास एलिमेंट्स कहाँ तक है, पी एन माइनस वन तक के, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक रूट पी एन है जो इसमें प्रेजेंट नहीं है। By induction the result hold for F naught, कहते हैं इंडक्शन से अगर हम लोग देखें तो मेरे पास जो एफ नॉट के ऊपर है ये रिजल्ट होल्ड कर रहा है। इन एडिशन एफ और एफ नॉट को अगर हम लोग कंपेयर करें तो फ़र्क किस में है, सिर्फ इस एलिमेंट में, रूट पी एन में। यही चीज़ लिखी मैंने यहाँ पे, F is equals to F naught root P N is an extension of F naught of degree two. तो कहते हैं कि अगर हम लोग सपोज करो यहाँ पे अब मेरे पास रूट पी एन नहीं है एफ नॉट में, अगर मैं रूट पी एन यहाँ पे एडजंक्ट करवा दूँ इसमें, अगर मैं इसमें एडजंक्ट करवाऊंगी तो मेरे पास एक नया एलिमेंट आ जाएगा, यानी एफ था पहले, अब एडजंक्ट करवाने के बाद एक नई Extension आ गई, that is F naught root P N. और इस Extension की डिग्री क्या है, टू है। ये हम लोग कैसे जज कर सकते हैं, ये हम लोगों ने यहाँ देखा था कि आप देखो तो यहाँ पे फ-, अ, फ़र्क किस किस का आ रहा है, सिर्फ टू टू का फ़र्क है, यानी two raised पर वन, टू रेज्ड पर टू, फिर टू रेज्ड पर थ्री, टू रेज्ड पर फोर, यानी फ़र्क टू का आ रहा है। तो डिग्री क्या आ रही है मेरे यहाँ, यहाँ पे टू आ रही है। रूट क्यू को हम लोग किस तरीके से लिख सकते हैं, A plus B root P N, और ए और बी किस में से आ रहा है मेरे पास, एफ नॉट में से है, दो एलिमेंट्स है, ठीक है। रूट क्यू को लिखने का ये वे है, आप लोग को इस, इसको एज इट इज़ याद करना है, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स कर दो आप। जब स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करोगे आप तो मेरे पास जो यहाँ पे अंडर रूट था वो हट जाएगा, तो मेरे पास इक्वेशन कुछ ऐसी आ गई। इसमें से जो ए बी और पी एन ये तीनों के, यानी ए बी और पी एन ये तीनों एलिमेंट्स किस में से बिलोंग कर रहे हैं, एफ नॉट में से बिलोंग कर रहे हैं। जब ये भी एफ नॉट में बिलोंग कर रहा है, सेकंड टर्म भी एफ नॉट की है, थर्ड टर्म भी एफ नॉट की है, तो मेरे पास जाहिर सी बात है कि जो क्यू है पूरा का पूरा वो भी एफ नॉट में बिलोंग कर गया, ठीक है। देयरफॉर अब इसमें से हम लोग क्या करेंगे, रूट पी एन की वैल्यू निकाल लो। रूट पी एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, Q minus A square minus B square P N divided by two A B, ठीक है। तो कहते हैं रूट पी एन है वो भी मेरा एफ नॉट में बिलोंग करेगा, जो कि क्या है, कॉन्ट्रडिक्शन है। कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है मेरी, हम लोगों ने तो लेके चले थे पॉइंट टू की टू में अगर हम लोग देखें तो हम लोग तो लेके चले थे कि जो मेरा रूट पी एन है वो मेरा एफ नॉट में बिलोंग नहीं करता, और अगर बिलोंग करेगा तो इसके इक्वल नहीं आएगा बल्कि एक नई Extension बनाएगा एफ। लेकिन हम लोगों ने तो प्रूफ करवा दिया कि नहीं जी जो रूट पी एन है वो तो एफ नॉट में ही बिलोंग कर रहा है, ठीक है। मतलब जो रूट पी एन है वो भी एफ नॉट में ही आ गया, तो इट मीन्स वो एफ नॉट एफ नॉट के बराबर आ गया। हमें तो प्रूफ करवाना था कि नहीं वो एक अलग से Extension बननी चाहिए, ठीक है। तो इट मीन्स हम लोगों का जो कॉन्ट्रडिक्शन आई है यहाँ पे, इसका क्या मतलब है कि रूट क्यू है जो मेरा वो एफ में बिलोंग नहीं करता, ठीक है। देयरफॉर जो मेरी ये सीरीज़ ली है हम लोगों ने स्टार्टिंग में, हम लोगों ने ई कंस्ट्रक्ट करवाया था, is an infinitely proper ascending chain, यानी कि ऐसी एक भी टर्म एग्जिस्ट नहीं करेगी जिसपे हमारी Extension रुक जाए, हमारी दो Extension सेम आ जाए, ऐसा पॉसिबल है ही नहीं है। हमारी जो चेन है वो चलती जाएगी टिल दी एंड, मतलब इन्फानाइट टाइम्स चलती जाएगी, ठीक है। Hence E is equals to Q root two root three up to so on is not a finite extension of Q. ये क्या है, एक इनफाइनाइट सीरीज़ है, ये फाइनाइट नहीं है। तो हम लोगों ने ये तो प्रूफ करवा दिया कि अब ये फाइनाइट नहीं है। अब हमें क्या प्रूफ करके देना है कि जो मेरा ई है वो क्या होगा, एल्जेब्रिक होगा, ठीक है। फर्दर हम लोग क्या करेंगे कि एलिमेंट।